SalmanKhan की बढ़ाई गई सुरक्षा, घर के बाहर गोली चलने के बाद हाई अलर्ट पर Mumbai पुलिस। बॉलीवुड के सुपरस्टार SalmanKhan के घर के बाहर फायरिंग हुई है। इसके बाद से ही SalmanKhan की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। एक्टर के घर के बाहर गोली चलने की घटना रविवार यानी 14 अप्रैल को सुबह चार बज के पचपन मिनट पर हुई। उस वक्त एक्टर के Mumbai के बांद्रा इलाके में गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर दो अज्ञात हमलावर बाइक पर सवार होकर आए और उन्होंने तीन से पांच राउंड फायरिंग की। वाई प्लस के साथ साथ SalmanKhan की सुरक्षा बढ़ी। SalmanKhan को पहले से ही वाई प्लस सुरक्षा मिली हुई है। अब गोली चलने की घटना सामने आने के बाद SalmanKhan और उनके घर के आसपास की सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। वाई प्लस सुरक्षा में ग्यारह कर्मियों की सुरक्षा होती है, जिसमें दो से चार सीआरपीएफ या सीआईएसएफ कमांडो और पुलिसकर्मी शामिल होते हैं। फिलहाल राहत की खबर यह है कि इस घटना से किसी की मृत्यु या कोई घायल नहीं हुआ है। बांद्रा पुलिस ने नहीं उठाया फोन। SalmanKhan के घर के बाहर गोली चलने की घटना के बारे में और जानकारी के लिए हमने बांद्रा पुलिस स्टेशन पर फोन किया, लेकिन उन्होंने फोन रिसीव नहीं किया। पहले भी SalmanKhan को मिल चुकी है धमकी। इस घटना से पहले भी SalmanKhan को कई बार जान से मारने की धमकी मिल चुकी है। सलमान को मारने की धमकी गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई दे चुका है। एक इंटरव्यू में भी उसने खुलेआम कहा था कि उसके जीवन का लक्ष्य SalmanKhan को मारना है। लॉरेंस की धमकी के बाद Mumbai पुलिस ने SalmanKhan की सुरक्षा की समीक्षा भी की थी। पिछले साल भी SalmanKhan के ऑफिस में एक धमकी भरा ईमेल भेजा गया था, जिसके बाद गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई, गोल्डी बरार और रोहित गर्ग के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था।